अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। आज के व्लॉग का स्टार्ट करने वाली हूँ मैं इस शादी वाले जोड़े से। ये सिलने के लिए आया हुआ है और इसके ऊपर जो जहान के सीक्वेंस लगे हुए हैं। सीक्वेंस बोले तो इसके ऊपर वो चिपकने वाले नग और बहुत ज़्यादा कटदाना। अब जहाँ पे मुझे पाइपिंग लगानी है, जहाँ पे फिटिंग लाइन है, वहाँ वहाँ से तो मुझे ये उधेड़नी है। उधेड़ने का बोले तो वहाँ से निकाल के या तो अपने दांतों का बेड़ा गर्क करना है या मैंने अपनी उंगलियों के पोरों का सत्यानाश करना है। मौसम बदला हुआ है और सबको यहाँ पे बीमारियाँ लगी हुई हैं और इंजेक्शन इंजेक्शन लगवा के आए हुए हैं और जब इंजेक्शन लगवा के आए तो बच्चे शोर मचाते हैं ना, तो बस पीछे से उन्हीं की बंगों की आवाज़ें आ रही हैं। <laughs> तो अच्छा जी, अब मैं दिखा रही थी यहाँ पे बेसिकली मैंने ये वीडियो क्यों बनाई हुई है, मैं आपसे एक्सपीरियंस शेयर करने वाली हूँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी में कितनी ज़्यादा sewing machines को इस्तेमाल किया है। कुछ तो मैं आपको शो करूँगी जो मेरे पास हैं, जो मेरे पास नहीं हैं, यानी अल्लाह को प्यारी हो चुकी हैं, उनका भी ज़िक्र करूँगी। अच्छा, सबसे पहले मशीन जो हमारे घर में थी वो तो वही थी जो अम्मी के जहेज़ में आई हुई थी। हर बंदा अगर वो इसको इस्तेमाल करता था ना तो वो हर बंदे के हिसाब से एडजस्ट हो जाया करती थी और धड़ा धड़ एक दफ़ा उसका हाथ की चरखी चला के उसे छोड़ दिया जाता था तो वो ख़ुद ब खुद घूमती थी, मतलब इतनी स्मूथ थी, माँ के हाथों की जो थी। फिर जब मैं बड़ी हुई तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि घर में बंदियाँ ज़्यादा हैं और मशीनें कम हैं और ये मटके बेचने वाला बंदा आ गया है टन टनाटन करते हुए, चलें इसको भी इंजॉय करें। तो जब रियलाइज़ हुआ कि अब मैं बड़ी हो गई हूँ, मुझे एक मशीन की ज़रूरत है, तो फिर मुझे मेरे अब्बू ने लेके दी थी एक मशीन और वो मशीन मेरे पास कोई दस साल काम करती रही है। उसके बाद मेरी कज़न ने ले ली और मेरी कज़न आज तक उसकी तारीफ़ें करती नहीं थकती और मैं जलते नहीं थकती कि मैंने उसे दी क्यों थी। एनीवेज़, अब जब वो मसला हल हुआ और मशीनें वैसे पहले के लिहाज से अब अच्छी आती भी नहीं हैं, भले आप कंपनी से निकलवाएं। मैं अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करती हूँ जनाब, और सारी की सारी मशीनें मैं आपको दिखाती भी हूँ कि मैंने क्या क्या कारनामे सर अंजाम दिए हुए हैं इन पूरे दो तीन सालों में, और ख़ासकर जब से मैंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है तब से मैंने कितनी मशीनों के ऊपर प्रैक्टिस कर ली हुई है। अच्छा जी, सबसे पहले जो मैंने मशीन ली थी वो मैंने ली थी सिंगर से। मैंने कहा सिंगर का बड़ा नाम है, बड़ा फेम है, तो ये एक वर्कशॉप है इनकी सदर के अंदर, कराची के अंदर। मैं वहाँ पे चली गई। भाई अभी गाड़ी पार्क ही कर रहे थे और मुझे वो कह रहे हैं कि आपको क्या चाहिए। मैंने कहा sewing machine. ना उन्होंने मुझे चेक करवाई ना कुछ पूछा, मैम बिल किसके नाम का बनवाएंगी। मैंने कहा पहले मुझे चेक तो करवा लो भाई। कहते हैं नहीं मशीन हमारी चेक हुई हुई आती, कंपनी के अंदर से निकल के आती है, आप फ़िक्र ही मत करें। मेरे जैसी बंदी औरों पे जल्दी से ट्रस्ट करने वाली, जैसे ही भाई अंदर आए कहते हैं हाँ तुमने चेक कर ली, ये कर लिया वो कर लिया। मैंने कहा ये कह रहे हैं कि भाई मैकेनिक से, मैं उनसे चिल्लाती रह गई कि भाई मैकेनिक से चेक करवा दो, अल्लाह का वास्ता है, पर उन्होंने नहीं मेरी बात मानी, पैक करके और बिल बारह हज़ार का बना के हमें दे दिया। हमने पेमेंट की, मशीन उठाई और हम घर आ गए। अब वो बारह हज़ार की जो मशीन थी घर आई, तीन चार दिन तो सही चली, चौथे दिन उसका सत्यानाश हो गया। उसका नीचे का बखिया ऐसे था जैसे पता नहीं वो मैं जंजीरी बना के उधेड़ने लगी हुई हूँ, फिर उठा के मैं चली गई तो वो बिल बन के चौदह हज़ार हो गया, क्योंकि अब आते जाते किराया भी तो जाना है। फ्रस्ट्रेशन कुछ अलग ही थी। बहरहाल मैंने अपने अब्बू से बात की और भाई से बात की और वो मानने को तैयार नहीं थे। जब उन्होंने वहाँ पे मैकेनिक को दिखाया तो उसमें फ़ॉल्ट, मैंने कहा मैंने आपसे कहा था ना कि कम अज़ कम कम अज़ कम आप इसे सही से चेक करके दें।
तब उस मशीन के साथ मुझे इसके साथ प्रेशर फुट भी दिया गया था, यानी एक मोटर लगा के दी गई थी। लेकिन जब मैंने देखा कि ये मशीन सही होने का नाम नहीं ले रही, मुझे अब वहाँ पे जाना मुश्किल लग रहा था बार बार, तो मैंने मोहल्ले के मैकेनिक को चेक करवाया तो उन्होंने कहा कि ऐसी मशीन्स आजकल अव्वल तो सही आ ही नहीं रही हैं, और अगर आ रही हैं तो आप जो इसके ऊपर मोटर लगा के इस्तेमाल कर रही हैं इसकी वजह से मशीन अपनी परफॉर्मेंस सही नहीं दे रही, आप इसको हाथ की हत्थी जो होती है ना चरखी, उसको लगाएँ। मैंने उनकी बात मान ली और मैंने मोटर उतार दी और हाथ से काम करना शुरू किया। तब भी मैं लोगों के कपड़े स्टिच करती थी, बहुत ज़्यादा मैं कपड़े स्टिच नहीं करती लोगों के, कुछ ख़ास लोगों के ही करती हूँ और मुझे अच्छा खासा अमाउंट पे कर देते हैं। लेकिन आपने फेबररी तक मेरी जितनी भी वीडियोस देखी हैं वो आपने इस तरह की मशीन के ऊपर देखी है। फैब के बाद ही मेरे पास सिंगर मशीन आई थी। तो एनीवेज़ ये थी वो मशीन इस तरीके की। इसका जब मैं उसे लेके आई थी तो इसका ये वाला हिस्सा बड़ा अच्छा काम कर रहा था। अच्छा, अब हुआ ये कि मशीन सही से काम नहीं कर रही थी। तो अब मैं आपको एक बड़े मज़े की टिप देती हूँ। वो लोग जो नई मशीन बाय करना चाहते हैं, नई मशीन ख़रीदने से बेहतर है आप अपने इलाके में वो लोगों को ढूंढें जो कि होते हैं आपकी मशीनों को ठीक करते हैं, उनके पास सेकेंड हैंड मशीन्स होती हैं। अब मैंने वो बारह हज़ार की जो मशीन ख़रीदी थी उसे उठा के मैंने एक सिंपल मशीन से एक्सचेंज करवाया जो कि सलीका है, अभी आपको आगे जाके नज़र आएगी, उससे सिलाई का सलीका भी आ गया मुझको। <laughs> लेकिन अब जो ये वाली मशीन आप सिंगर वाली देख रहे हैं, ये मैंने अपनी भाभी को ही सेकंड हैंड लेके दी थी, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि घर के अंदर जितने भी बड़े काम करने वाले हैं उनकी अपनी सी sewing machines हो, ये हमारी शुरू से पॉलिसी होती है। तो यहाँ पे मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ कि ये मेरा फ़र्स्ट और वर्स्ट एक्सपीरियंस था। इसके बाद मैंने एक तरह की जो कि मशीन जो गोल्डन गोल्डन सी होती है वो ख़रीदी, उसके ऊपर मैंने ग्यारह बारह हज़ार रुपये ख़र्च किए, वो भी फ़ेल हुई, वो भी मशीन उठा के उसके मत्थे मारी जहाँ से हम लेकर आए थे। मतलब मेरे ये दो ऐसे एक्सपीरियंसेस थे कि जिसको जहाँ पे भी मैं अब मैं किसी वर्कशॉप में जाती हूँ ना और जो कि मशीन गोल्डन या सिल्वर कलर की देखती हूँ तो बस ना पूछे मेरा क्या हाल होता है, मेरा दिल चाहता है वो भी मशीन उठा के वैसे ही पटकूँ जैसे मैंने पहले वाली पटकी थी। तो यहाँ पे मैं आपको ये बता रही हूँ कि मैंने एक वक्त तक हाथ से ही काम किया है, ढीला ढीला काम किया है, यानी थोड़ा थोड़ा रुक के मैं आपको बताती हूँ ना कि sewing is my passion, it's not my as such profession कि जिससे मैं पूरी की पूरी अर्निंग कर रही हूँ। तो ये थी मेरी कहानी उस मशीन की जो कि मैंने सिंगर की एक ली थी। अब ये वाली जो सिंगर मशीन आपको दिख रही है ना मेरी भाभी की है। अच्छा, अब बात ये पैदा होती है कि मैं मशीन्स का करती क्या हूँ इतनी सारी का। तो ये वाली मशीन मैंने भाभी के लिए ली हुई थी, जो मेरे पास सलीका वाली अभी आपको नज़र आएगी आगे, वो मेरे भतीजे को बड़ा शौक है सोइंग का। वो कोई ना कोई ना छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स बनाता रहता है, जैसे ज्योमेट्री बॉक्स, डॉल्स के ड्रेसेस। वो कहता है मैंने भी टेलर बनना है फुफ्फो की तरह, हालांकि फुफ्फो टेलर तो है ही नहीं, मेरा फर्स्ट प्रोफेशन तो टीचिंग है। एनीवेज़, और माजरत के साथ आवाज़ें आपको बैकग्राउंड से बहुत ज़्यादा आ रही हैं, उसकी वजह यह है कि आज सुबह से लाइट गई हुई है और लाइट वाले लाइट बंद करके भूल चुके हैं कि उनको यहाँ पे लाइट दोबारा भेजनी भी है। इसी वजह से मैंने ये वीडियो आपके लिए जल्दी जल्दी शूट की है। और मेरी कोशिश थी कि जब तक ये बच्चा पार्टी गई हुई है इंजेक्शन लगवाने के लिए मैं पीछे से वॉइस ओवर कर लूँगी, लेकिन ये धड़ाधड़ इंजेक्शन लगवा के वापस आ गए, डॉक्टर भी इनसे तंग पड़ गए। <laughs> अच्छा जी, अब ये दूसरी मशीन है जो कि सलीका है।
और अब मैं किसी को रेफ़र करती हूँ ना तो सलीका अच्छा इसका मैंने शोरूम देखा हुआ है, किस जगह पे है कराची में? एम ए जिन्ना रोड के पीछे, उर्दू बाज़ार के पीछे मैंने देखा हुआ है इनका, डीजे कॉलेज के पीछे साइड पे। हाँ ये वहीं पे इनकी वर्कशॉप मैंने भाई से पूछा था। तो अगर आपको कहीं से अच्छी मशीन बाय करनी होती तो Celica is the better option than Singer. Singer तो फेल है, अभी आपको आगे चल के पता चलेगा क्यों फेल है। एक और मशीन मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये है मेरी सलीका मशीन और इस सलीका मशीन से मैंने बहुत देर तक अपने चैनल के ऊपर सोइंग की हुई है, लेकिन इसके इस इसकी परफॉर्मेंस चैनल के हिसाब से काफ़ी कम थी। इस वजह से फिर मैंने सोचा कि मुझे स्विच करना चाहिए टूवर्ड्स माई जोकी मशीन। लेकिन ये अभी भी काफ़ी अच्छी चल रही है भाभी के पास, ये मैंने भाभी को दे दी हुई है, ठीक है। और वो जो सिंगर वाली पहले नज़र आई है वो भाभी ने अपनी उठा के भतीजे को दे दी, क्योंकि वो हर मशीन का ना यहाँ से जैम कर देता है ये वाला हिस्सा जहाँ पे प्रेशर फुट होता है, नीचे बॉबिन में वो धागा भर देता है। अभी बच्चा है ना, उसको इतना अंदाज़ा नहीं है, तो मैंने उसको पूरी की पूरी, अच्छा जो मेरी पहले वाली आयरन थी वो भी मैंने अपने भतीजे को दे दी है। मैंने कहा चलो उसके शौक़ पूरे होते जाएँ, मेरे शौक़ मेरे वालिद अल्लाह में उन्हें नसीब करे, उन्होंने पूरे किए, तो अब फुफ्फी तो कोई होनी चाहिए ना, एक धब्बा लगा हुआ है, फुफ्फियाँ ऐसी होती हैं वैसी होती हैं, नहीं भाई फुफ्फियाँ ऐसी भी होती हैं जैसी मैं हूँ। <laughs> और सब मुझे बच्चों की बड़ी बहन ही कहते हैं, ऑब्वियसली मैं हूँ भी उनकी बड़ी बहन, बड़ी बहनों की तरह रहती हूँ। ये जो कि मशीन आपने मेरी मशीन ओह मेरी सिलाई में काफ़ी दफ़ा देखी हुई है और मैंने इसके ऊपर वीडियोस भी काफ़ी बना के रखी हुई हैं। तो अब इसका ये चक्कर है कि इसी तरह की आपको गोल्डन और सिल्वर भी मिल जाती है, इसमें चाइनीज़ वर्जन भी आता है, लेकिन मैंने जापानीज़ वाला लिया हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह ये काफ़ी बेहतर चल रही है। इसने मुझे अभी तक दगा नहीं दिया और मुझे अब सिलाई का मज़ा आता है। सीधी सी जो मैं आपको बात बोलूँ, क्योंकि मैंने बताया ना कि मैंने ये, अच्छा अमूमन लोग मुझसे इसकी कीमत के बारे में पूछते हैं, तो ये आपके एरिया पे डिपेंड करता है। मैंने जिस एरिया से लिया वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, पाँच छः हज़ार रुपये एक्स्ट्रा ही लेते हैं, लेकिन उसका ये एडवांटेज है कि जब कभी इसको कुछ डैमेज होगा तो ये उठा के आ, या तो मैकेनिक आ जाएगा या मैं ले जाऊँगी। अच्छा ये है मेरी दूसरी मशीन जो कि जिसे ओवरलॉक करती हूँ, सर्जर मशीन भी बोलते हैं। इसका एडवांटेज ये है कि मैंने साथ साथ रखी हुई हैं, उधर मैं वो काम करती हूँ, इधर मैं इसके जैसे सिलाई लगाती हूँ उसको ओवरलॉक कर देती हूँ, तो मेरा काम इस तरीके से प्रोफेशनल वे में चला गया हुआ है। तो मुझे ना कपड़े ऐसे बड़े बुरे लगते हैं जिसके अंदर कॉटन तो आराम से सिल जाते हैं, खासकर जो रेशमी होते हैं ना उनके धागे वागे निकलते हुए मुझे बड़ा रफ टफ लगता है। और जब ओवरलॉक के लिए खासकर शोल्डर की सिलाइयाँ हम ओवरलॉक के लिए देते हैं तो वो प्रॉपरली होती नहीं। आजकल आपको पता ना गले वैसे ही इतने चौड़े चपले चल रहे हैं, तो फिर शोल्डर बेचारे का क्या वो थोड़ा सा जो जुड़ा रह जाता है ऊपर से उसके भी धागे निकल निकल के ख़राब हो जाते हैं। और आजकल आपको पता है कि कपड़े की क्वालिटी कैसी है। तो जनाब आते हैं एक और नई सिंगर मशीन की तरफ। ये है, ये मैंने ज़ुहैब मशीन्स ऑनलाइन की तरफ से बाई की थी, लेकिन आई वेस्टेड माई मनी। इससे पहले मैंने जिनोम एटी टू हंड्रेड बाई की थी और कराची के मौसम में आकर उसको बुखार हो गया, उसका जो अंदर का सर्किट था उसके ऊपर बहुत ज़्यादा नमी आ गई थी, तो वो तो बिल्कुल ही ब्लाइंड हो गई थी।
बीस हज़ार से ऊपर मैंने इस पर इन्वेस्ट किया, मार ख्याल बाईस हज़ार रुपया। मैं सीधी सीधी सी प्राइस बता रही हूँ। और जब मैंने इन्हें वापस रिटर्न की तो कहते हैं, मैंने कहा तो फिर यहाँ तो हर वक्त चौबीस सौ घंटे भाई इसी तरह का मौसम रहता है कराची के अंदर। तो उन्होंने ये एक्सचेंज करके उसके बदले में दी, तो मुझे ये उसी बाईस हज़ार के अंदर पड़ी है। और जैसे ही आई इसका ये कवर, डस्ट फ्री कवर, हालांकि डस्ट इसके अंदर पूरी पूरी रहती है। मुझे पता है कि मेरी दादी जान अल्लाह मियाँ उन्हें जन्नत नसीब करे, उनके ज़माने में भी एक सिंगर मशीन हुआ करती थी और मल्टी स्टिचेस थी। और मैंने जब न्यू बॉर्न स्पेशल का कोर्स किया था, छोटे बच्चे होते हैं ना जो न्यू बॉर्न, उनके भी चीज़ें सीते सिलाते हैं, तब भी हमारे घर में एक सिंगर मशीन थी और वो सबके हाथों में चलती थी। लेकिन आज की मशीन्स उनका मुकाबला नहीं करती। कहते हैं ये देखें इसकी नीडल टूटी हुई है ना, तो बस काम करते हुए टूटती रहती है। तो मैं कहती हूँ मैंने अपनी मनी यहाँ पे वेस्ट किया। चलें फिर कभी मैं इसे ट्राई करके देखूँगी, इसने इस अडॉप्टर के बगैर नहीं चलना। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ अपनी कुछ shopping जो कि लेसेस लेके आई थी मैं जब पिछली दफ़ा अपने कॉलोनी वाले एरिया में गई थी, और बुकरम, और मुझे इस दफ़ा ज़ीरो का बुकरम ब्लैक कलर का भी मिल गया है। तो बस यही को सब कुछ था। मशीनों के बारे में अक्सर लोग मुझसे सवालात करते हैं, तो मैं उनको अपने एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए छोटी सी एक वीडियो बनाई है कि ऐसे ही नहीं हाथ में चीज़ आ जाती, ऐसे ही नहीं मैं आपको मशवरे देती कि आप सिंगर सॉरी जोकी की मशीन ख़रीदें। मैं भी इन तमाम मरहलों से गुज़र चुकी हूँ, आपके सामने एक्सपीरियंसेस शेयर कर चुकी हूँ, मेरे घर के अंदर पड़ी हुई मशीनें इस चीज़ का प्रूफ हैं। तो जनाब मिलती हूँ किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के दुआओं में याद रखिएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और ये देख लें, ये मर्दाना बुकरम ब्लैक और वाइट कलर के उमूमन मुझे कॉलर या बैंड बनाना पड़ता है ना कोई डार्क कलर के कपड़ों में, तो ब्लैक कलर की होती है। और ये बॉबिन इलास्टिक, इससे मैंने एक ड्रेस बनाया पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ, पता नहीं इसने काम नहीं किया ठीक से या मुझे भरनी नहीं आई है ठीक से। तो यही सब कुछ था। अगर कुछ अच्छा लगा हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अगर कुछ बुरा बुरा लगा हो तो माजरत मेरी तरफ से। मिलती हूँ किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।